तो हम यहाँ बात करने जा रहे हैं आपके साथ कि एक्चुअली एडवांस Excel है क्या। मतलब कि आपने जो 24 घंटे की क्लास ली थी उसके बाद भी मेरी क्लासेस लेने की ज़रूरत क्यों पड़ी, राइट? रीजन क्या है और बेसिकली हम क्या आपको डिलीवर कर रहे हैं।
Yes sir.
अच्छा, आपको उन्होंने जो है क्या नाम बताया था जिनसे आप ट्रेनिंग दी थी?
Miss Subi Agarwal.
हाँ, मिस्टर अग्रवाल ने आपको क्लास दिया। तो मिस्टर अग्रवाल ने आपको जो है, Sorry Mrs Agarwal, माफ कीजिएगा, मिसेज अग्रवाल ने आपको क्लास दिया तो आपको उन्होंने सॉर्टिंग पढ़ाया होगा।
Mrs sir. Yes yes sir.
तो सॉर्टिंग में उन्होंने पढ़ाया कि हम data को कस्टम सॉर्ट पे जाके हम फील्ड वाइज data को असेंडिंग एंड डिसेंडिंग में सॉर्ट कर सकते हैं, right?
Yes sir. Yes sir.
Clear? अच्छा, ये बताइए कि मैंने यहाँ पे मंथ दिया हुआ है, राइट? अब आप तुक्का मत मारिएगा, अगर आपको पता होगा तो बताइएगा, ठीक है सर? बस मैं एक चीज़ जानना चाहता हूँ।
Yes sir.
अब मैं यहाँ Month के हिसाब से सॉर्ट करना चाहता हूँ, तो आप बोलेंगे सर कौन सी बड़ी बात है, मैं लास्ट में जाऊँगा मंथ और यहाँ पे मैं A to Z select करके ओके कर दूंगा।
Yes sir.
क्या यही करूँगा ना, या कुछ और कर सकते हैं मंथ को सॉर्ट करने के लिए?
हाँ बट सर उसमें सर मंथ के अकॉर्डिंग आएगा नहीं सर.
हाँ, अब यही पे प्रॉब्लम आता है। इतना तो मेरे हर स्टूडेंट को पता होता है कि सॉर्ट कैसे करना है, पहली प्रॉब्लम।
Yes sir. Yes yes sir.
अब ये आपके कैलेंडर ईयर के अकॉर्डिंग नहीं आया, ये अल्फाबेटिक आया। अब अल्फाबेटिक आया तो क्या ये हमारे यूज का है? यूज का तो नहीं है ना सर। तो शॉर्ट करने का कोई पर्पस ही नहीं ना हुआ सर। हम मंथ बाय शॉर्ट करेंगे तो हम अप्रैल के बाद अगस्त देख रहे हैं, फिर दिसंबर देख रहे हैं, फिर फैब देख रहे हैं।
Yes sir.
Generally हमारी हैबिट क्या होती है, अगर हम फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग चल रहे हैं तो अप्रैल के बाद मई देखेंगे या फिर जैन के बाद फैब देखेंगे।
Yes sir.
तो कैसे शॉर्ट करें हम इसको कैलेंडर ईयर के अकॉर्डिंग, पता है आपको सर?
नहीं सर, एक्चुअली सर इस लेवल पे मतलब वही sir.
जी हाँ, तो ये इसी तरह की चीजें, हाँ इसी तरह की जो चीजें हैं जो हमारे रियल लाइफ को इफेक्ट करती है, वो चीज हम पढ़ाते हैं। हम यहाँ आपको ये नहीं पढ़ाते हैं कि किसी फंक्शन को कैसे अप्लाई करना है। We have create the one problem और problem relate to our professional life, then हम उसको सॉल्यूशन देते हैं। तो इसमें एक होता है आपका कस्टम लिस्ट। कस्टम लिस्ट में जाइए और यहाँ अपना लिस्ट ऑफ सेलेक्ट कीजिए and then okay and then okay. ये आपका कैलेंडर ईयर के अकॉर्डिंग शॉर्ट हो गया। बट प्रॉब्लम है कि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं तो आप मोस्टली शॉर्ट करेंगे फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग, राइट?
Yes sir.
तो आप ये चीज भी कर सकते हैं, कस्टम लिस्ट में जाएंगे तो न्यू लिस्ट दिखेगा। अब यहाँ पे अपनी शॉर्टिंग लिस्ट क्रिएट कर लीजिए, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर रखा है।
And जब मैं ओके करूंगा तो आप यहां देखेंगे कि अप्रैल के बाद मई मेरा फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग शॉर्ट हुआ।
Okay sir. Okay sir.
Clear है?
Yes sir.
कोई डाउट इसमें?
No sir.
चलिए अब सॉर्टिंग पे ही बात आती है तो चलिए एक काम और हम करते हैं। अब मेरे पास, आपके सामने मेरे पास एक data है, right?
Yes sir.
अब मुझे इस data को मुझे क्या करना है कि इसमें थोड़ी सी चेंजिंग करें। मान लीजिए 12 महीने का data है, लेकिन हो सकता है आपके पास ये साल भर का data हो, डेट वाइज 200, 300, 400 कॉलम्स में हो, लेकिन फिलहाल ये 12 कॉलम्स में है। मैं छोटे data पे ज़्यादा पे समझाता हूँ टॉपिक, क्योंकि छोटे data पे इफेक्ट आपको पता चलता है और समझते हैं, then आप उसको बड़े data पे प्रैक्टिस करते हैं तो प्रॉब्लम नहीं होती है।
Okay sir.
अब मुझे क्या करना है कि हर महीने का जो टारगेट है वो 70 हमारा टारगेट है, तो हर महीने मुझे टारगेट, हर महीने का टारगेट शो करना है।
Yes sir.
तो मुझे करना क्या है, मैनुअल जो इस हार्ड वर्क होता है कि हम यहाँ पे कॉलम इंसर्ट करेंगे, हेडिंग परसेंटेज या भी जो भी टारगेट अचीव जो भी देना चाहते हो वो देंगे, नंबर को सेलेक्ट करेंगे, डिवाइड बाय 70 एंड then हम इसको नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे और इसको हम परसेंटेज में डालेंगे।
Yes sir.
अब यही काम सेम प्रोसीजर मुझे 12 मंथ के लिए, अगर 365 दिन है 365 दिन के लिए मैं एवरी कॉलम के लिए करना पड़ेगा। आप कितना भी तेजी से काम करेंगे तो एक कॉलम को करने में 40 सेकेंड्स तो लग जाएंगे। अगर 300 column हुआ तो इसका मतलब है कम से कम 2 से 2.5 घंटा, और साथ में कितना भी आप चार्ट एंड अकाउंट वर्क करते हैं फिर भी आप 5 से 10% एरर तो होगा ही होगा, क्योंकि कोई भी ह्यूमन 100% एक्यूरेसी नहीं ला सकता, जहां तक मेरा मानना है।
Okay sir. Yes sir.
क्या ला सकता है सर?
No sir.
हाँ, अगर छोटा काम कर रहा है तो ला सकता है, जब जो कंटिन्यूअस 2-3 घंटे काम करेगा तो वो एरर तो करेगा ही करेगा, चाहे किसी भी तरह का वर्क क्यों ना हो। क्या?
समझ गया सर।
तो अब हम यहाँ पे 100% एक्यूरेसी और इस काम को बहुत ही क्विकली कैसे करेंगे, क्योंकि मैंने शुरुआत में बताया कि मेरा स्लोगन है कि do not do hard work, do smart work, क्योंकि मेहनत तो गधा भी करता है। तो यहां हम स्मार्ट वर्क के लिए क्या करेंगे, हम यूज करेंगे अपने सॉर्टिंग Tricks को। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि 1 2 इस तरह से हम ऐड करेंगे अपने नंबर्स को, और इसी नंबर्स को मैं यहाँ पे रिपीट कर दूंगा, राइट।
Yes sir.
और हम इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ जाएंगे custom sort, and custom sort में हम क्या करेंगे, अब बोलेंगे कस्टम सॉर्ट, हमें तो टॉप टू डाउन थोड़ी सॉर्ट करना है, हमें तो लेफ्ट टू राइट, हमें यहाँ तो ऐसे आप दिख रहा है आपको कि लेफ्ट टू राइट सर्च करना है। तो देखिए ऑप्शंस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको लेफ्ट टू राइट का भी ऑप्शन आता है कि सॉर्टिंग जो है आप लेफ्ट टू राइट भी कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, इस वन जो कि मैंने दो बार रिपीट कर रखी है, एक के नीचे data है, एक के नीचे ब्लैंक है, लेकिन इसको करने से पहले मैं यहाँ पे अपना हेडिंग डाल देता हूँ ताकि हमें बार बार हेडिंग ना डालना पड़े। ठीक है, अब मैं इसको शॉर्ट करूंगा, कस्टम शॉर्ट, और कस्टम शॉर्ट में जाऊंगा और यहाँ पे हम options row left to right sorry, और यहाँ पे रो 1 के अकॉर्डिंग मैं जस्ट सॉर्ट कर दूंगा।
Okay sir.
हो गया।
Okay sir. Yes sir.
अब मैं ऊपर वाले को डिलीट कर दूंगा। तो मैंने यहाँ पे 50% तक काम कंप्लीट कर लिया। क्या सर, कि हमने कुछ ही सेकंड में 50% काम कर लिया कि हर एक कॉलम के बाद हमने एक ब्लैंक कॉलम इंसर्ट किया विथ my heading.
Yes sir.
Clear है?
Clear sir.
अब इसमें अगला ऑप्शन जो आता है कि जो हमारे नंबर्स हैं, मतलब जो ब्लैंक्स है, इस पे हमें परसेंटेज का फॉर्मूला अप्लाई करना है, formatting and formula, divide by 70 और परसेंटेज का फॉर्मेटिंग अप्लाई करना है। तो वो कैसे होगा? तो वो चीजें भी होगी, उसके लिए हमें अपने यहाँ फाइनेंस सेलेक्ट के अंदर गो टू स्पेशल दिखेगा, होम टैब में ही आपको यहाँ गो टू स्पेशल दिखेगा, इस पे क्लिक कीजिए, यहाँ आपको दिखेगा ब्लैंक। तो ये क्या करता है, सिलेक्ट, मतलब कि आप सिलेक्ट करेंगे। तो हमने ब्लैंक को करके ओके किया, तो जितने भी इस एरिया में ब्लैंक्स है बोथ are the selective.
Okay sir.
जो data है वो सिलेक्ट नहीं हुआ, सिर्फ ब्लैंक सिलेक्ट हुआ। अब सिलेक्ट करने से क्या फायदा है? तो क्या है ना सर कि आप एक एरिया सेलेक्ट करने के बाद कुछ भी टाइप करके एंटर प्रेस करते हो तो जस्ट हम डाउन आते हैं, लेकिन हम कंट्रोल एंटर प्रेस करते हैं तो जो टाइप कर रहे हैं, चाहे नंबर हो, वैल्यू हो या किसी तरह का फॉर्मूला हो, कॉपी करके पूरे एरिया में पेस्ट कर देते हैं, राइट।
Yes sir.
तो यहां हम सेम चीज को फॉलो कर रहे हैं कि यहां हम डिवाइड बाय 70 और कंट्रोल एंटर, राइट, और जस्ट अप्लाई the format. तो आपने देखा कि जो काम 2-3 घंटे का था हमने उसको कुछ मिनट्स में कर दिया, और भी 100% एक्यूरेसी के साथ।
समझे?
Yes sir.
तो हमारी क्लासेस में इसी तरह के एग्जाम्पल्स और इसी तरह के टॉपिक कवर की जाती है, क्योंकि मैं 17 साल से ट्रेनिंग दे रहा हूँ, अरे सॉरी क्लासेस दे रहा हूँ, और तकरीबन 13 साल से मैं, 13-14वां साल चल रहा है हमारा, 14 साल से मैं ट्रेनिंग दे रहा हूँ। 1 लाख से ऊपर स्टूडेंट को हमने क्लासेस दे रखी है। आप मेरी वेबसाइट पे जाएंगे तो ये चीज़ आप देखेंगे, 1 lakh plus.
Hello sir.
Hello, आवाज़ आ रही sir?
Yes sir, 1 second sir, network issue है।
हाँ, तो 1 lakh से ऊपर स्टूडेंट को मैंने क्लासेस दे दी है 117 country में।
Yes sir. Hello. Hello sir.
हाँ, मैं आपको सुन पा रहा हूँ, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं?
Okay sir. Yes sir, अभी सुन पा रहा हूँ सर।
आवाज़ आ रही है? ओके। तो मैंने टोटल जो है अभी तक 1 लाख Student और 117 कंट्री में क्लासेस प्रोवाइड कर चुका हूँ।
यस सर, क्लियर है sir.
तो अब यहाँ कुछ लोग सवाल पूछते हैं कि सर आप 1 से 3 लोगों का बैच लेते हैं तो 1 लाख में तो कितना कर लिए?
Okay sir.
तो सर शुरुआत में मैं जब क्लासेस शुरू की थी तो शुरुआत में 5 या 6 साल हम कॉर्पोरेट क्लासेस लेते थे, जहाँ पे एक बैच में मतलब कि 700 800 माने 500 600 ऐसे बच्चे स्टूडेंट्स होते थे। और हमारी रिकॉर्डेड क्लास भी चलती है, तो रिकॉर्डेड क्लास भी सेल होती है। तो सब मिला के 1 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट है। लेकिन 1 to 1 classes वही हमारा 20,000 के आसपास होगा जो 1 to 1 हमने क्लासेस लिया है।
ओके.
समझ गए sir?
Yes sir.
अब कोर्स के बारे में आते हैं, जिस कोर्स के बारे में हमारी आपसे डिस्कस हुई है। तो मेरे वेबसाइट में जाएंगे तो हमारे पास एक कोर्स है complete Excel for MIS report automation. इसके अंदर में आपका Excel है, VBA है, एक्सेस है, सीक्वल है, रिपोर्ट ऑटोमेशन एंड डैशबोर्ड है और साथ में पावर BI है। तो इसमें पावर BI और टैबलो की क्लासेस ज़्यादा नहीं है।
Yes sir.
हम जब डैशबोर्ड कराते हैं तो उसमें हम 3-4 क्लासेस रखे हुए हैं। तो यहाँ मैं क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे पावर BI और टैबलो आपको कंप्लीट नहीं मिलेगा, जस्ट इंट्रोडक्शन क्लास मिलेगा जिससे आप छोटे मोटे रिपोर्ट्स बना सके या फिर आगे सीख सके, जान सके कि क्या होता है।
Okay sir.
तो ये एक एक्सपर्ट लेवल की क्लासेज हैं जिसमें हम हर एक चीज़ को डिटेल में समझाते हैं जो कि आपकी office से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है। साथ आप इस कोई भी क्वेश्चंस पूछने के लिए हमारे क्लासेस में फ्रीडम है आपकी, और इसके बाद आपकी कोई office की प्रॉब्लम है वो भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। हमें पढ़ाने के लिए कोई एग्जाम्पल चाहिए, जैसे मान लीजिए कि मैं वी लुकअप की क्लास दे रहा हूँ या मैच इंडेक्स की क्लास दे रहा हूँ, so you have one problem related regarding that, तो आप मुझे बोलेंगे तो हम अपनी क्लास में हम आप ही की प्रॉब्लम को डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि हमें पढ़ाने के लिए कोई data और टॉपिक चाहिए।
Okay sir.
तो जो मैं अपना डमी data डालूंगा उससे अच्छा है कि आपका रियल टाइम data एग्जाम्पल ले लूँ।
Okay sir.
Right. Her Class हमारा रिकॉर्ड होता है, हम भी रिकॉर्ड करते हैं और आप भी रिकॉर्ड कर सकते हैं।
Yes sir. Okay sir.
तो इसके अंदर जो मिलता है वो मिलता है हर क्लास की वीडियोज, हम नोट्स भी प्रोवाइड करेंगे, पीडीएफ बुक्स प्रोवाइड करेंगे, आर्टिकल प्रोवाइड करेंगे और हमारे यहाँ Free रीज्वाइनिंग का ऑप्शन है। क्योंकि आप लोग Working professionals हैं, इतने सारे चीज़ को आप अपने साथ ऑब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, या ऑब्जॉर्ब कर भी लिया तो यूज ना होने के पास आउट ऑफ प्रैक्टिस हो जाएंगे, 6 महीने साल 2 साल बाद भूल जाएंगे।
Okay sir. Yes sir.
Suddenly आपको जब ज़रूरत पड़ेगी तो आपको मेरी याद आएगी, तो उस समय हम आपको Free रीज्वाइनिंग देंगे। साथ में हम आपको देते हैं टेलीफोनिक सपोर्ट कि प्रैक्टिस करते समय, office में काम करते समय किसी भी तरह की प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं कि हाँ सर ये प्रॉब्लम है, हम करेंगे, हम आपको help करेंगे।
Okay.
क्योंकि मैं हर तरह के क्वेश्चंस को welcome करता हूँ। मेरा मानना है कि आपकी क्वेश्चंस मुझे, मेरे नॉलेज को मुझे इम्प्रूव करता है। तो एक बार हम इसकी Course के बारे में बात कर लेते हैं।
Yes sir.
तो इसमें बेसिकली 4 मॉड्यूल है, 1 से 3 लोगों का बैच साइज होगा, 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है, राइट। तो इसमें 4 Module है।
Yes sir.
हमारा पार्ट 1 है advance Excel with formula, part 2 है हमारा VBA micro programming, and part 3 है हमारा आपका MS Access database, and part 4 जो हमारा है डैशबोर्ड रिपोर्ट ऑटोमेशंस। इसके सारे टॉपिक्स मैंने यहाँ पे दिए हुए हैं, आप इसको आराम से बैठ के तसल्ली से देख सकते हैं।
Okay sir.
और साथ में मैं बता दूं कि जो टॉपिक्स है, this topic जो है मिनिमम टॉपिक है, मैक्सिमम नहीं है sir,
Okay
okay.
yes sir.
तो ये जो है अब मिनिमम है। आपको लगता है कि कोई टॉपिक मिसिंग है, होना चाहिए था, तो आप जो है इसमें यूज कर सकते हैं,
Okay sir.
समझ गए।